औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स। फ्रेंड्स उम्मीद है सब खैरियत से होंगे और अच्छे से काम में बिज़ी हो रहे होंगे। फ्रेंड्स सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि मैंने एक नया यूट्यूब चैनल खोला है जिसमें आपको उर्दू नॉवल सुनने को मिलेंगे। उस चैनल का नाम है नॉवल्स क्रेविंग, जिसका लिंक आपको मेरे बर्ड्स वाले इसी चैनल के वीडियोस के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो काइंडली जाके उससे सपोर्ट करें, सब्सक्राइब करें। फ्रेंड्स आज की वीडियो एक वीलॉग वीडियो होगी। आपको याद होगा कि मेरे पास ये जो cockatiel का जो ये सामने आप देख रहे हैं पेयर, ये दो ढाई सालों से मेरे पास तकरीबन इसके हो गए हैं। कंफर्म मुझे टाइम याद नहीं है। और लास्ट ब्रीदिंग ब्रीडिंग सीज़न में सर्दियों में जब मादी ने अंडे दे दिए थे तो अंडे देने के बाद इसका मेल मुझसे गलती से उड़ गया था, लेकिन उस टाइम इसके बच्चे अभी हैच हुए थे नए नए, तो मादी ने अकेले अपने बच्चे पाले थे। तो मैं फिर इसका मेल लेके नहीं आया, मैंने कहा बच्चे छोटे हैं मेल लाऊंगा तो वो बच्चों को मार देंगे। चार बच्चे थे जिसमें से एक बच्चा बचा था। जो लोग आप में से मुझे पहले दिन से फॉलो कर रहे हैं उन्हें ये बात मालूम है। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह के करम से अब आपके सामने उसका बच्चा बड़ा हो गया है, अडल्ट हो गया है। लेकिन आप लोगों को पहचान में नहीं आएगा कि इसमें से बच्चा कौन सा है और इसमें से उसकी मदर कौन सी है। मतलब कि cockatiel की मदर कौन सी है, माँ कौन सी है बच्चे की, और बच्चा कौन सा है। जो से लोग एक्सपर्ट हैं उन्हें पता लगेगा निशानियाँ देख के, या जो लोग वीडियो देख रहे हैं यानी और इल्म रखते हैं ज़्यादा इस मामले में, तो वो बता सकेंगे कि बेबी कौन सा है जो अब अडल्ट हो गया है और मदर कौन सी है। तो आज की वीडियो में मैं आपसे पूछ रहा हूँ कि आपने मुझे कमेंट्स में बताना है कि इन दोनों में से मादा कौन सी है जो मदर थी और बेबी कौन सा है जो इस टाइम बड़ा हुआ हुआ है, जो टीन एज में आ गया है। अभी अडल्ट तो नहीं हुआ, वो तो टाइम लगेगा। आपने मुझे ज़रूर बताना है कमेंट्स में। फ्रेंड्स मैं आपको चले बता ही देता हूँ कि ये आप देख रहे हैं जोन सा ये जो cockatiel है पानी पी रहा है, ये वो बच्चा है जो हैच हुआ था इस मदर के अंडों से, और हैच होके देखिए माशाल्लाह से ये कितना बड़ा हो गया है ये cockatiel.
अभी इसकी जेंडर कंफर्म नहीं हो सकती क्योंकि अभी थोड़ा छोटा है ये। जेंडर के लिहाज से cockatiel ज़रा देर से बड़े होते हैं, देर से ये जवान होते हैं, लेकिन ये ग्रो हो गया है। अभी ये टीन एज में आया है। और ये है वो मदर, वो मादी जिसने अंडे दिए थे और अंडों में से ये बच्चा निकला था। तो फ्रेंड्स, आपको समझ में आ गया होगा कि ये जो टहनी जो स्टिक पे बैठा हुआ है, खेल कूद रहा है, ये बच्चा हैच हुआ था इस मादी में से। ये मादी है और ये उसका बच्चा है। बच्चा माशाअल्लाह से बड़ा हो गया है, लेकिन अभी ब्रीडर नहीं बना, लेकिन ये ग्रो हो गया है, ग्रो हो रहा है। वक्त के साथ साथ ये थोड़ा टाइम लगा के ये ब्रीडर भी बन जाएगा। और इस साल का जो ब्रीडिंग सीज़न आएगा उसमें मैं इसका मेल भी ले आऊँगा। ये जो मादी आप देख रहे हैं इसका मेल ले आऊँगा ताकि ब्रीडिंग कंटिन्यू रहे। और अगर मेल इस बच्चे को मारेगा तो हम इस बच्चे को सेपरेट केज में ट्रांसफ़र कर देंगे। देखिए फ्रेंड्स, अगर आप मेहनत से काम करते हैं तो आपको उसका रिजल्ट मिलता है। शुरू शुरू में मेरे भी cockatiel की ब्रीडिंग इससे बिल्कुल नहीं हो रही थी, अंडे बच्चे नहीं आ रहे थे, लेकिन फिर अंडे आए, बच्चे नहीं बचे, अंडे आए, अंडे अनफर्टाइल निकले, अंडे ज़ाया हो गए। लेकिन ट्राई ट्राई अगेन से मैंने सीखा अपनी गलतियों से, और फिर अल्हम्दुलिल्लाह आपके सामने रिज़ल्ट है। ये मज़ीद भी सीखने को है अभी कि बच्चे तीन बच्चे मर क्यों जाते हैं, एक बचता क्यों है, वो भी इंशाल्लाह मैं सीख जाऊंगा। टाइम लगता है हर चीज़ में, कोई भी चीज़ जाते ही आपको रिज़ल्ट नहीं दे देती, अपने गलतियों से इंसान सीखता है। ये आप देख रहे हैं कि ये दाना खा रहे हैं तोते अपना ऑटोमेटिक फीडर में से। ये ऑटोमेटिक ड्रिंकर है इनका। कॉमन वाइट रेड आई का ये मदर है और ये इसका बेबी है, जो कि अब बेबी नहीं रहा, जवान हो रहा है और ब्रीडिंग एज को आने में इसकी अभी टाइम है। आपने मुझे बताना है कमेंट्स में कि आपको ये कैसा लगा रिज़ल्ट ये। और फ्रेंड्स, आप लोगों ने बताना है कि आप लोगों ने कौन से बर्ड्स रखे हुए हैं या ब्रीडिंग सीज़न में क्या आपका प्लान है बर्ड्स के लिहाज से, मुझे आपने कमेंट्स में बताना है। मैं इनको एक दिन छोड़ के एक दिन ब्रेड देता हूँ, बड़े शौक से खाते हैं ये, और कोई फ्रूट इनके आगे रख देता हूँ वो भी ये खा लेते हैं। और आपके सामने है, गर्मियाँ गुजर रही हैं और अल्हम्दुलिल्लाह ये सर्वाइव कर रहे हैं।
अगर आपको तरीका आता हो बर्ड्स पालने का तो आप बर्ड्स को टफ टेम्परेचर में भी, टफ एटमॉस्फेयर में भी, मुश्किल माहौल में भी या मौसम या में भी आप पाल लेते हैं। तरीका आना चाहिए आपको, केयर करनी आपको आनी चाहिए। शदीद गर्मी में भी आप पाल लेंगे और शदीद सर्दी में भी पाल लेंगे अगर आपको बर्ड्स पालने का इल्म है। बाकी आप बर्ड भी वो रखें जो थोड़ा आपके सिटी के लिहाज से, सिटी के एटमॉस्फेयर के लिहाज से इजीली एडजस्ट कर पाए। ऐसा बर्ड बिल्कुल ना रखें जो इसकी आपको इल्म ना हो, केयर ना पता हो और सेंसिटिव इंतहाई हो। वो बर्ड अभी आप आप लोग ना रखें करें अपने पास, क्योंकि सेंसिटिव ब्रीड जो होती है वो बहुत ज़्यादा केयर लेती है। तो नॉर्मल ब्रीड रखें जिसकी केयर करना भी आप लोगों के लिए आसान हो और संभालना भी आपको उसको आ जाए इजीली। ऐसा फ्रेंड नहीं होता कि कोई बर्ड भी ऐसा नहीं होता जो बिल्कुल भी केयर ना मांगे, बस आपने लाया रख दिया खुद ही पल गया। हर बर्ड अपनी ब्रीड के लिहाज से नॉर्मल टू एक्स्ट्रा कम या ज़्यादा केयर मांगता है, लेकिन मांगता ज़रूर है। ये नहीं होता कि आपने लाया केज में छोड़ दिया बस खुद ही पल जाएगा, चाहे गर्मी शदीद हो चाहे सर्दी हो। आपको हर मौसम के लिहाज से अपने बर्ड को, अपने बर्ड हाउस को टेम्परेचर एडजस्ट करना पड़ता है ताकि आपके परिंदे उसमें रह लें। खुद ब खुद कुछ नहीं होता, समझ बूझ से बर्ड के नेचर देख के आपको मेहनत करनी पड़ती है। इजी बर्ड भी होगा अगर संभालने में, जिसकी केयर आसान होगी, वो भी आपको तिगनी का नाच नचा देगा अपनी केयर करवाते करवाते, सर्दियों में भी गर्मियों में भी। तो डिफ़िकल्ट ब्रीड या कह लें आप या सेंसिटिव बर्ड तो बहुत दूर की बात है। मैं इतने अरसे से बर्ड्स पाल रहा हूँ, लेकिन मुझे अभी भी लगता है कि मुझे बहुत कुछ सीखने को अभी बाकी है। और मुझे लगता है कि अभी मैं महंगा बर्ड या सेंसिटिव ब्रीड नहीं रख सकता। मुझे मुझे लगता है कि सेंसिटिव ब्रीड रखने के लिए ये जो मेरा बर्ड हाउस आप देख रहे हैं अभी नाकाफ़ी है। तो अल्लाह हिम्मत देगा इंशाअल्लाह, तो मज़ीद मेहनत करेंगे, ख़र्चा करेंगे इस पर और इसको तरक्की देंगे अपने अल्लाह की मदद से। इस बर्ड हाउस को छोटा सा कमरा है ये, इंशाअल्लाह इसको कंप्लीट छत अपनी भर देंगे, इससे हर मौसम के लिहाज से सहूलतें लगाएंगे यहाँ पे। अल्लाह मदद करेगा आप लोगों की दुआओं से और हमारी मेहनत से भी, हमारी दुआओं से भी। तो बाकी फ्रेंड्स आपने देख लिया कि इसमें से ब्रीडिंग सीज़न से मुझे क्या रिज़ल्ट मिला, बेबी इसमें कौन सा था वो मैं आपको दिखा दूँ। ये जो वाला जो है ये बेबी था, ये वाला जो बड़ा हो रहा है, और ये वाली मादी है, उसकी माँ है।
तो उम्मीद है आपको मेरी आज की वीडियो अच्छी लगी होगी। तो कुछ जानना हो, कुछ पूछना हो तो आप मुझे कमेंट्स कर सकते हैं। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।